नमस्कार आप देख रहें दस्तक टीवी लिश्व के साथ चतिसगड़ के राइगड़ में पुलिस सेशन का छज़ा गिरने से दो पुलिस वाले घायल हो गए चतिसगड़ के राइगड़ में पुलिस अधिक्षे कारेले में शुकरवार सुबह एक खासे ने खाकी वर्दी वालों की जान खत्रे में डाल दी दरसल एसपी ओफिस से लगे शिकाय सेल का छज़ा एका एक फॉल सिलिंग के साथ नीचे गिर गया जब वहां सब इंस्पेक्टर एलपी तिवारी और कम्पिटर ओपरेटर अनिल जैसवाल काम कर रहे थे इस घटना में दोनों पुलिस अधिकारी घायल हो गए लिहाजा समय को देखते हुए उन्हें नजदी की अस्पताल लाए गया जहां ओपिडी का पर्चा कटाने के बाद जखमी पुलिस केजुल्टी पहुंची लेकिन कोई डॉक्टर नहीं मिला आदे घंटे तक हॉस्पिटल में भटकने के बाद जब किसी भी जिम्मेदारी चिकत्सक के दर्शन नहीं हुए तो मजबूरन पास के संजीवनी हॉस्पिटल लाए गया जहां वर्दी धार्यों का इलाज हो पाया मैं स्पि ऑफिस में आरक्षक क्रमांग 615 नील जासवाल हूँ वहाँ सिक्यास साख हमें कायर रहत हूँ हाई जहां हम लोग काम करते हैं वो पुराना भवन है वो भवन का पहले से जरजर हालत था हम लोग बैठे थे अचानक वहाँ से उपर सिलिंग से गीरा सिलिंग का जो तुकड़ा है वो मेरे सिर उपर गीरा और उसका कुछ तुकड़ा मेरे जो प्रभारी है तिवारी सर उनके उपर गीरा जिस उनका बलडिंग हो गया सिर में और मेरे सिर पर भी हलका चोटाई है तो हम लोग सरकारी हॉस्पीटल गय थे, वहाँ कोई डॉक्टर नहीं थे, तो इसलिए हम लोग फिर संजिवनी हॉस्पीटल आए, आराई साहब हम को लेके आये थे, तो अभी लाज के बाद जा रहा है दस्तक टीवी के लिए राइगर से विजे कुमार भार्जवाच की रिपोर्ट तमाम बड़ी खबरों के लिए देखतरे ये दस्तक टीवी